सिर्फ एक चममच डेली लीजिए और अपने स्किन को, हेर को, अपने हेल्थ को, हर चीज को आप एकदम पॉफिक्ट बनाएए हे बीटफुल पीपल, वेलकम बैक तो माई चानल आज मैं आपके साँ शेयर करने वाली बहुत ही हेल्दी पावडर रेसिपी जो आपकी स्किन, हेर, हेल्थ, बोडी सब के लिए एकदम बैनिफिट देता है यहां लिया है एक कप पोहा जो आरांड 50 ग्राम है यहां दिया है मखाना, मखाना भी आपको 50 ग्राम सी लेना है मेरे पास कम था इसलिए मेरे थोड़ा कम लिया है यहां लिया है किश्मिश, किश्मिश के जगर आप मुनक का भी यूज कर सकते हैं, यहां लिया है छुवारा, जिसे ड्राइड डेट कहते हैं, ले लिया है, पर यहां लिया है अल्मंड, सारे को आपको 50 ग्राम सी लेने हैं, सेम कौन्टिटी में, अब एक पैन गरम कर लिया है, मीडियम फ्लेम में, और इसमें एड किया है बोहा, इसको हलका सा रोस्ट कर लेना है, ताकि इसमें मौस्टर्ड ना रहे, सारे को आपको ऐसे ही रोस्ट कर लेना है, जिससे इसमें मौस्टर्ड चले जाए, और इसे हम पाउडर बनाये तो एक म स्कूल जाते हैं यह पाउड़ा हर किसी के लिए इच और एवरीवन के लिए यह बहुत ही हेल्थ बेनिफिट्स देता है आप इसको डेली एक चम्मच एस इन ब्रेकफास्ट या नाइट टाइम बेड़ टाइम में आप मिल के साथ लीजिए और एक महने बाद आप खुझ अपने बॉड़ी में फर्कम ज़राएगा अब देख पाएंगे इस और आपके हें बहुत अच्छे हो जाएंगे आपके स्किन आपका कोमप्लेक्शन बहुत ही अच्छा होगा जितना ये health के लिए अच्छा है उतना ही आपके skin के लिए, hair के लिए, आपके nails के लिए बहुत अच्छा होगा ये region fiber, region protein मखाना में बहुत अच्छा region fiber, region protein जादा होता है जिससे हड्डियों में होने वाले problems, आपके knee pain होता है, back pain होता है जिसे migraine का problem है, आप इसको just a powder लीजिए और आपको one month में आपको फर्क नजर आने वाला है मैंने सारे roast कर लिए हैं और थोड़ा-थोड़ा quantity add करके आपको fine सा powder बना लेना है आप इसको बनाईए regularly एक ही time पे आप daily अगर आप बड़े हैं तो एक चमच से देड़ चमच लीजिए और अगर आप बच्चे हैं तो एक चमच ही आप लीजिए इससे आपको after one month आपको work नजर आने वाला है अगर आपके बच्चे स्कुल जाते हैं चल्दी ठक जाते हैं तायट हो जाते हैं आप इसको milk के साथ दीजिए अगर working man या woman है वो भी लीजिए health के लिए बहुत अच्छा होगा और आपकी skin में सबसी important इस आपका skin एकदम glow करन आने वाला है आप इसको कोई glass container में या tight container में भरके एक मेने तक store कर सकते हैं यह health के लिए बहुत अच्छा होता है मैंने cup ले लिया है कैसे बनाना है देखिए cup लिया है उसमें add कर दिया around 50 ml milk है उसमें add करना है अगर जैसे मैंने बोला अगर बड़े के लिए बना रहे हैं तो देख जब मच और अगर बच्चे के लिए है तो एक जब मच एड़ करके आपको पी लेना है बेस्ट अगर आप bed time night time में एक घंटा bed में जाने से पहले लेंगे तो आपको इसका benefit ज्यादा मिलेगा night में जैसे हम सब जानते हैं हमारा body relax mood में रहता है जिससे यह बहुत अच्छा work करेगा आप इसको जरूर ट्राइग कीजिएगा और मुझे एक महने बाद आप मुझे comment section में comment कीजिएगा कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी यह बहुत ही अच्छा होता है health के लिए so thank you for watching अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लागे तो please subscribe to my channel show your love and support अब तो subscribe कर दो या love you all bye bye